हुआ है है गाइस मैं हूँ अरुन चौधरी वेलकम पैक टो मैं चैनल तो अभी मैं हूँ डिस्किट में और यहां मैंने जो होटल लिया है वह थाचुंग एस्ट हाउस कल रात हम यहां प्यादे लेट हो गया था काफी तो कल रात में आपको दिखाने पाया रूम होगे रहा अब आज मैं दिखाता हूं आपको काफी अच्छा के साउस है पार्किंग सर्विस भी काफी अच्छी है मतब सब कुछ है आप हजार रूपय का रूम मिला हमें तो अभी टाइम हो रहा है 11 और हमें निकलना है आज यहां से पैंगों के लिए शोक रिवर वाला जो रूट ह हम वो ले रहे हैं और अभी तो बारिश हो रही थी सुड़े काफी तेज हो रही थी बड़ अभी मौसम काफी साफ है तो वगरा है तो अभी हमने नास्ता वगरा कर लिया है और यहां पे डिस्किट में एक चीज हो गई हम ऐसा कि हम पैट्रोल पंप के भुरू से आ गए थ तो अब सब सेट है औल सेट है और अभी हम यहां से निकलते हैं पैंगाओं के लिए तो यह मेरा रूम जो अंदर सेखता है ऐसा तो चलो बस 11 बच चुका है और निकलते हैं यहां पर डिस्केट में थोड़ा बहुत एक्स्टोर करेंगे 5 मिनट और फिर निकलते हैं यहां से पैंगों के लिए तो चलो चलो हर हर महादेयो वेलकम टू डिस्केट मॉनस्ट्री तो आपने इस जुगे को तो बहुत बार सोशल मीडिया पर देखा ही होगा डिस्केट मॉनस्ट्री को यहां पर एंट्री टिकेट्स लगेंगी तील लोग बढ़ प्रस्ट्री टू लोगे प्लाइब जिस्केट्स्ट्री को यहां सब्सक्राइब ज्याजाएब टू जिस्केट्स्ट्री टू बढ़ेंगी झालो वेल वेल तो बस अब प्रस्थान कर चुके हैं हम पैंग गॉंग के लिए एटीवी राइड वान वर्ड हाइस्ट सेंड यून्स खल सार नुपरा तो यह दुनिया का हाइस्ट सेंड यून्स है क्या वात है यह फरस्ट नहीं पता चला मेरे को मंद तो करता है शेरनी को तोड़ा दूं इस सेंड यून्स में बट मेरी शेरनी सेंड यून्स में जिलना ही पाईगी फस जाएगे अलग से और निकालने में बलड़ी दिक्कत जाएगे तो वहां पास है टाइम की कमी तो हम निकल रहे हैं सीधे पैंगाउं के लिए क्यों प आपया पैशड दो पच्पन में जो हम लोग स्कूल में सीनरियां बनाया करते थे वो देखो हमारे सामने है अब अब थ्रीडी व्यू में उपर पहाड और बीच से नदीया निगाला करते थे देखो सेम वही हमारे सामने है वो ऐसे ऐसे करके पहाड बनाते थे हम और नीचे से ऐसे नदीया और बस ब्रिज भी एक कमी है और एक दो भैस या जानवर जो भी केटल पकर रहोते हैं वो सब बिलकुल बच्पन वाली सीनरी बन जाएगी है आपर पर वो जो हम पेंटिंग करते थे बच्पन वो इतनी सुन क्वाच शकती पैंगन ले में 1-30 तो पैंगन यंट 105 क्लो मेटर है और यह जा रहा है खार दो मारुट तो चलो इस में तृभज बेली और हो हो हुー अ हुne कुछ ज्यादा ही नॉमाड टाइप वाला रूट लग रहा है मेरे को यह अची रोट की शरुवाद हुई थी क्या मिल गया क्या मिल गए या अब हुआ हाँ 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 तो यह है श्योग वैली वाला रूट अगहाम पहुचेगा भी उसके बाद पैंग अंग अब आप एसी रोड रहे तो मज़ेदार लगे अब आप एसी रोड रहेगे तो मज़ा आएगा ज़िए खराब जाता ना मिले 130 किलो में रहे जाता को दिक्क्त होनी को अब लिए नी रोड अच्छे है तो पूर्प पूरी वाली वाली फीलिंग आरही है। बिल्कुल ये कट वो कार से थे हम बाइक से हैं। ऐसी क्या बात है। रॉयल इन फील्ड से हैं। तो पीजरिए जोज़ की बाइक गरे बात है। आती पूबे बात है ये जगा पिए शल्ड अपने आपको कि अपने आपको सेय। चलाओ और जोपने अपने आपको सेफ चलाओ जोगाओ कितनी संदर जगा है यार कैंप लगा के दस पंदरा दिन के लिए बैस जाओं के यहीं पर दोनों साइड डिजर्ट और पीच में इतनी प्यारी रोट और सामने पहाड पे जो राइड करने का मज़ा है आओ यार आप लोग आओ एक बार लदाक और यह रूट पे जरूर आना जरूर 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 आना टैंग उंग जाने का यह शियुक्र वाला रूट है बहुती बहतरी रूट है यार क्या रूट है यार मज़ा आगया मज़े दार वादियों में डिजर्ट में फुलान नेचर में इधर देखो इधर देखो सामने देखो हर तरफ नजारा ही नजारा है सिर्फ सिर्फ नजारा ही नजारा तरफ दो हरो कर दो हरो हरो यह जो पेड़ है पता नहीं किस चीज़ कहलेंगे बहुत ही प्यारे हैं इस पूरे रूट पे यही दिख रहे है मेरे को बड़े संदर पेड़ा यार लीज इनकी बड़ी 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 है प्यारी लग रही है कहीं रास्ते में दिखे जहां पर मैं इनको मतलब पांस आपको दिखा पाऊं तो मैं दिखाता हूं ऐसे तो यह कुछ नीचे हो गए हुए है तो इस रूट पे क्या बात है ढावा भी है तो चलो कुछ खाते भीते हैं क्या बात है उम्मीद देती इस रूट पे कुछ मिलेगा खाने पीने को वाट टू क्क्राइब कर दोड़े खाय ले लेलो और क्या लेना भी ले अफिर अग्या वर यह फिर और ओ मेंड़े टीन माही थीन चाहे तीन माही कर दो एंगज ह्पलें कर दो वे यार तो अभी हम रुके थे यहां पर अगहम कर के जगा है यहां पर उमीद ने थी कि कुछ खाने पीने को डापा और गएरा मिलेगा बट मिल गया तो मैगी चाय वगर ली और अब निकल रहे हैं यहां से लोग निकलते हैं पैंगांग के लिए अगहम से यहां से पैंगांग है पैंगांग लेक साथ सतर किलो मेटर मता रहे हैं बट मुझे तो लग रहा है सौ किलो मेटर है हाँ चलो जितना भी तीन घंटे बोला है नोने आके हम अविस अपने आके हम खुद पहुंच की देखें कितना डाइम लगता है कितने प्यारे फूल है इस डिजर्ट में भी साथ जहीं प्यारे प्यारे फूल है देखो आप बहुत ही प्यारे फूल है देखो आप वहत्रीन यार साहफ कत्थरी लेंडसलाइड वाला जोन है यार एक पत्थर गिरा खेल खतम जल्दी निकल भाई यहां से अरुन जल्दी निकल अई लग रहा बस ऐसे जो जुड़ रखें बस हलका हलका सब भी को कुछ हुआ और पत्थर गिरना चालो भी तुछ हाउ हाई हाई कर दो है कर दो हुआ हाई जाय हाई तो पैंगॉंग लेक अभी बचा है सतावन किलो मेटर और है मैं दे शोप में वेल्कम टू तॉ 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 अब इस साइट काफी ठंड लग रही है यार अभी तक तो बिल्कुल मज़ा आ रहा था अट अब ठंड लगना शुरू हो गई है अब भी हम रुके थे अपना पर्मेट दिखाने के लिए पुलिस पूस्ट तांग से दुर्बुक तो चलो हमारा पर्मेट तक गया है और हम निकल रहे हैं यहां से 35 किलोमेटर और है भी तो ज्यादा ज्यादा 45 मिंट लगना चाहिए क्योंकि रूड है अच्छी और अभी हो बच्ची किते प्हारे नहीं अगे मत जाब ए趣 मिलेटा रसने नहीं है हाँ हाँ दिर यहार यही मुल्धा रसने में क्ह यह यह यहार उरूउटनीजिए? मीठ यहीचिन धर इस गय सम्gic। कुछ खाने को यह है कि अभी कर दिखने वाली चीज ती मिली पड़ी प्यारी थी यार क्यूट सी हमाब बस कुछ थान इखाने को नहीं तो खिलाते उसे आप लोग बता क्या चीज है वो खर्गोश टाइप की है यही मुझे दिखा था हां यहीं मुझे पहले भी दिखा था पड़ी यहां तो फ्रेंडली होके बिल्कुल पास आ गया है जो कि आपके रिखा यहीं है लोट ही रहता चुकी है तो पह फेमेस चार किलो मीटर लेकश को अ तो आप सब की बिजबरी खतम होने वाली है और मैं दिखाने वाला हूँ पैंगॉंग लेक ते फेमस पैंगॉंग लेक यहां से व्यारा देखो अप स्टार्ट हो चुका है और यहां से को देखना में आपको बाद से लिखा हूँ दिखा हूँ अचलो पास तिक्षाने आपको पैंग गॉंग प्रिजेंटिंग यू च्रेट पैंग गॉंग लेक हा पहतरीन यार बहुत देखाएज टीवी में हर नेट पे फोटोज में आज हमने आखों से भी इसे देख लिया क्या प्रहतरीन जी है यार क्या प्रहतरीन झाओार क्यान पर्वाइब रिर्म क्या उचरों से बांगर राल माल प्राम राल प्राम क्या है इस थांगर